आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। आज की कहानी का शीर्षक है bujurg bhikhari। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक बहुत ही dhani व्यक्ति था जो कि गरीब और पीड़ित लोगों को हमेशा परेशान करता और उनको मारा पीटा करता था। उससे पीड़ित लोग उसे हमेशा कोसते और श्रापित करते थे कि जैसा तुम हमारे साथ करोगे वैसा ही भगवान तुम्हारे साथ करेगा। और ठीक वैसा ही हुआ, जो कि अब एक bujurg bhikhari था जो रोज दरवाजे के पास आकर भीख मांगता था और उस घर का मालिक हमेशा घर के बाहर आते ही उसे देखकर भी अनदेखा करके चला जाया करता। कई बार उसके लिए गालियां भी बकता। वो कहता, तू जिंदा ही क्यों है, पूरी जिंदगी ऐसे ही भीख मांगेगा क्या, धरती का बोझ क्यों बना बैठा है। और कभी-कभी उस bhikhari को गुस्से में वह धक्का भी मार दिया करता। इतना कुछ हो जाने के बावजूद अधिकारी के मुंह से सिर्फ यही निकलता कि भगवान भगवान तुम्हारे पापों को माफ करे। एक बार सेठ को धंधे में बड़ा नुकसान होने की खबर मिली। सेठ बहुत परेशान था कि तभी उसके दरवाजे पर वही bhikhari आया। सेठ गुस्से में उस bhikhari को पत्थर दे मारा। पत्थर लगने के कारण bhikhari का सर फूट गया और उसके सर से खून बहने लगा। फिर भी दर्द से कराहते हुए bhikhari ने इतना ही कहा, भगवान तुम्हारे पापों को माफ करे। और bhikhari कहराते हुए वहां से चला गया। सेठ सोच में पड़ गए कि आज मैंने गुस्से में आकर bhikhari को पत्थर मार दिया, फिर भी उसने सिर्फ प्रार्थना ही की। सेठ का गुस्सा शांत हुआ, सेठ का मन शांत हुआ। bujurg bhikhari का रहस्य जानने के लिए सेठ ने bhikhari का पीछा करना शुरू कर दिया। bhikhari जहां जहां जाता था सेठ उसके पीछे जाता। सेठ ने देखा कि कोई उसको खाना देता तो कोई उसको मारता, कोई अपमानित करता तो कोई गाली देता। लोग bhikhari के साथ चाहे जैसा व्यवहार करते, लेकिन bhikhari सबके लिए एक ही प्रार्थना करता, भगवान तुम्हारे पाप माफ करें। अब रात होने को आई थी। bhikhari अपने घर जाने के लिए लौटा। वो अपने घर पहुंच गया, लेकिन सेठ अब भी उसका पीछा कर ही रहा था। एक पुरानी टूटी हुई खटिया पर एक बूढ़ी औरत लेटी हुई थी, काफी कमजोर और बीमार लग रही थी। वह bhikhari की पत्नी थी। अपने पति को वापस आता देख वह खाट से उठ खड़ी हुई। पत्नी ने अपने पति के भीख वाले कटोरे में देखा, उसमें सिर्फ आधी बासी रोटी थी। उसे देखकर वह बोली, आज बस इतना ही मिला, और हाँ, आपके सिर से खून निकल रहा है, ये चोट कैसे लगी? बूढ़ा bhikhari बोला, आज बस इतना ही मिला, किसी ने कुछ दिया ही नहीं।
सब ने गालियां दी और एक ने तो मुझ पर पत्थर भी चला दिया, इसलिए मेरा सर फट गया। एक गहरी ठंडी सांस लेकर बूढ़ा भिखारी फिर से बोला, यह मेरे ही पापों का फल है। तुम्हें याद है कुछ सालों पहले हम कितने अमीर थे? क्या कुछ नहीं था हमारे पास। हमारे पास हर चीज़ जरूरत से ज़्यादा थी, लेकिन हमने कभी दान नहीं किया। और उससे भी बुरा हमने उस अंधे भिखारी के साथ किया था जो हमारे द्वार पर भीख मांगने आया करता था। बूढ़ी पत्नी की आंखों में आंसू आ गए। वह बोली, हाँ, हम उस बेचारे अंधे के साथ बहुत बुरा करते थे, उसका अपमान करते थे, उसे खाने के लिए रोटी की जगह कागज दिया करते थे, उसका मजाक उड़ाया करते और कभी-कभी मारा भी करते थे। मैंने कभी उसको रास्ता नहीं दिखाया। एक बार मैंने उसके मुंह पर मिट्टी भी फेंकी थी और वह हमेशा दुखी होकर यही कहता कि भगवान तुम्हें तुम्हारे किए की सजा अवश्य देगा, भगवान तुम्हारे पापों की सजा जरूर देगा। उसका श्राप सच हुआ और हम इस दुख भरी जिंदगी में आ गए। भिखारी बोला, हाँ, उसका श्राप सच हुआ, इसलिए मैं किसी को बददुआ नहीं देता। चाहे कोई मेरे साथ कैसा भी बर्ताव करे, मैं हमेशा उसके लिए प्रार्थना करता हूँ। मैं नहीं चाहता कि कोई और भी हमारे जैसे जिंदगी का अनुभव करें, किसी को भी हमारे जैसे दुखों का सामना ना करना पड़े। वो नहीं जानते हैं कि वो कितना बड़ा पाप कर रहे हैं, इसलिए अनजाने में हुए पाप की ऐसी सजा किसी को भी मिले, मैं ऐसा कभी भी नहीं चाहता। सेठ वहीं पर छुपकर यह सारी बातें सुन रहा था। अब उसे सब कुछ समझ में आ गया था। भिखारी और उसकी पत्नी ने वह आधी रोटी मिल बांटकर खाएं और भगवान को धन्यवाद बोलकर सो गए। अगले दिन भिखारी फिर से भीख मांगने गया। सेठ के घर के पास जाते ही सेठ ने पहले से गरम रोटियां उसके लिए निकाल कर रखी थी। उसे देते हुए सेठ विनम्रता से बोला, माफ कर दीजिए बाबा, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। बूढ़ा भिखारी बोला, भगवान तेरा भला करे। इतना कहकर वह आगे निकल गया। इस कहानी से जो सीख लेने लायक है वो बड़ी ही सिंपल है कि आदमी चाहे किसी के बारे में बुरा कहे या भला करे, लेकिन भगवान सिर्फ कर्म के हिसाब से उसको फल देता है। क्या हुआ अगर भगवान नहीं दिखता है, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है कि उसके खाते में सबका हिसाब बहुत पक्का होता है। इसलिए जब किसी के लिए कुछ भी करो तो अच्छा ही करो, बुरा नहीं, क्योंकि इस मायारूपी संसार में कोई भी व्यक्ति सुखी नहीं रहा है। सबके जीवन में सुख और दुख लगा रहता है। धन्यवाद। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे चैनल पर अपलोड की गई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके।